आनंदा ड्यरी लिमिटेड ड्यरे श्वेत्र में एक अगरनी नाम है। भरपूर टोफू और भारत में पहली बार बिना मैदा और आटा की बनाई गई सोया फ्रोजन चांप लॉंच किया है। आनंदा के सभी प्रोटीन से भरपूर प्रोडक्ट बिना हाथ से चुए अति आधुनिक आटोमेटिक मशिनों के द्वारा तयार किये गए है। आनंदा के सभी उच्च गुलवत्ता वाले प्रोडक्ट अब राजिस्थान, महाराष्ट, वेष्ट, बंगॉल, मद्यवर्देश, बंगलोर, सहित, संपुर्ण भारत के अलावा विदेशों में भूपलब्ध है। इस लॉंचिंग के आउसर पर आनंदा डेरी डारेक्टर सुनीता दिक्षित सहित समस्त स्टाफ मौझूद रहे। आलम टाइगर के साथ दिलशाद एहमत के रिपोर्ट सबसे पहले मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि जो भारत हम कलपना करते हैं कि हमारा देश बिक्सित होगा और हम सब उसके साक्सी होंगे तो बिक्सित भारत को सब को अच्छी क्वालिटी का फूड देने के लिए हमें टेक्नलोजी का भी इस्तेमाल करना होगा। तो फ्रोजन टेक्नलोजी में ये जो इडली दोसा बेटर की ऑड़ा है ये क्राम पी लाने वाला है। आज ये इडली डोसा बैटर सिर्फ साउथ इंडियन फूड नहीं है ये आज पूरी इंडिया में इस्तेमाल हो रहा है और दूसरा घर में इसको बनाना उतना आसान नहीं हो पाता है और समय लगता है तो सब को आज क्वालिटी चाहिए बिना किसी प्रजर्बेटिब का चाह बिजन की पूरी रेंज जिसमें आप देखें कि ये सोया चाप है ये पहली बार भारत में इस्तकार का पॉड़ट अबेलेबल किया जा रहा है जिसमें 0% मैदा है 100% सिर्फ और सिर्फ सोया बीन को इस्तमाल किया गया है और आज की भागदोर की जिंदगी में ग्यत्ती को चाहिए प्रोटीन की डाइट अगर देखा जाए तो अगर आपका बजन से 70 किलो है तो एक किलो ग्राम फर आपको एक ग्राम प्रोटीन चाहिए तो 70 ग्राम बजन के व्यत्ती को 70 ग्राम प्रोटीन रोजाना खानी है जितना रोजाना हम जो डाइट में लेते हैं सबजी डाल चावल इससे 70 ग्राम प्रोटीन नहीं हो पाती है तो विक्ति को जितना अच्छा प्रोटीन की डाइट लेगा जितना अच्छा फाइबर लेगा उसका हेल्थ उतना अच्छा रहेगा तो इसके लिए आनंदा एक आप और पॉडट की जो रेंज आप देखते हैं कि यह भी लांच किया है ये भी इसमें 32 ग्राम प्रोटीन है और ये टियोर सोयाबीन से बना है और इसका ब्रांड भी सेपरेट रखा है जिससे कि किसी कस्टमर को कोई कंफूजन ना हो और हम लोगों ने इस बात को निश्चित किया है कि हम एक भी प्रोडट ऐसा नहीं लेके आ और फिर उससे प्रोडट बनाएं फिर अपने बैल्योगल कंजूमर को दिलवाएं वही पूरी बैल्यू चैन में हम काम करते हैं और दूसरा हमारा एक संकल्प रहता है कि हम ज्यादा से ज्यादा अपने देश में रोजगार कैसे क्विएट कर सकें ये हमेशा आनंदा का सं परसेंट युवा हैं जिनको अच्छी डारेक्शन चाहिए और अच्छा रोजगार चाहिए तो उसके लिए हम बचन भद्ध हैं उसके लिए हम काम कर रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद आनंदा आनंद करो